सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। तो शिव महापुराण की कथा के अनुसार किए जाने वाले संतान प्राप्ति, वंश वृद्धि के पांच ऐसे महा उपायों का आपके सम्मुख में वर्णन कर रहा हूं, जो कि शिव महापुराण की कथा में pandit pradeep mishra यानी कि गुरु जी ने कभी ना कभी बताए थे। यदि ये उपाय आप पूरे मन के साथ में करते हो तो आपको निश्चित रूप से संतान की प्राप्ति, वंश की वृद्धि होती है। कहा जाता है कि जब संतान प्राप्ति होती है तो पितृ ऋण से मुक्ति हो जाती है। जो संतान होती है वही पिंडदान का कार्य करती है। तो यदि आपके संतान नहीं है और वंश की वृद्धि नहीं हो पा रही तो आपको निश्चित रूप से संतान प्राप्ति होगी, पर उसके लिए पहले कुछ नियम जो कि आपको जानना जरूरी है, और यदि आप ये गलतियां ना करें तो आपको संतान प्राप्ति हो सकती है। और यदि आपने ये पांचों उपाय कर लिए तो ये निश्चित है कि आपको संतान प्राप्ति अवश्य ही होगी। पांचों उपाय अलग-अलग तिथियों, अलग-अलग समयों पर किए जाते हैं। वो तिथियां कौन-कौन सी है, वो समय कौन-कौन सा है, उसका वर्णन हम आपको इस वीडियो में करेंगे। साथ ही साथ में एक बात और आपको बताना चाहते हैं जो गुरुजी ने अपनी कथा में बताई थी। गुरुजी ने कहा था कि यदि आपका विश्वास है, विश्वास कैसा कि जैसे कि मान लो आप कोई उपाय कर रहे हो, फिर वो संतान प्राप्ति, धन प्राप्ति या कोई सा भी उपाय हो, यदि आप वो उपाय करते हो और उपाय करने के बाद, करने से पहले आपके मन में ये ख्याल आता है, क्या ख्याल आता है, क्या ये उपाय सफल होगा, क्या ये उपाय सफल नहीं होगा। मतलब यदि आप इस दुविधा में रहते हो, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट रहते हो कि उपाय सफल होगा या उपाय सफल नहीं होगा, तो आप ये उपाय ना करें। गुरुजी ने साफ कहा अपनी कथा से कि यदि आपके मन में भोलेनाथ के प्रति अविश्वास है, अब आप बोलोगे अविश्वास कैसे है? अविश्वास ऐसे है कि आप उपाय करने से पहले ही ये सोच रहे हो क्या ये सफल होगा, क्या ये सफल नहीं होगा, तो ये अविश्वास का प्रतीक है। यदि अविश्वास प्राप्त करके आप ये उपाय कर रहे हो तो प्लीज़, गुरुजी ने हाथ जोड़कर सभी से प्रार्थना की थी, उपाय ना करें। जब आपके मन में सौ परसेंट यानी कि हंड्रेड परसेंट विश्वास हो कि मैंने ये उपाय किया है, इसका फल मुझे ज़रूर मिलेगा, मुझे विश्वास है मेरे भोलेनाथ पर, एक कलश जल समर्पित करने का भी फल मुझे ज़रूर मिलेगा। हो सकता है वो आज मिले या कल मिले या आने वाले समय में मिले, लेकिन मिलेगा ज़रूर। इस विश्वास के साथ यदि आप उपाय करते हो, इस विश्वास के साथ यदि आप कोई उपाय कर रहे हो तो ही इस उपाय को प्रारंभ करें, वरना केवल उपाय सुनकर वीडियो लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर दीजिए। जिनका बाबा के प्रति विश्वास है, मेरे भोलेनाथ के प्रति।
विश्वास है वो ही व्यक्ति इस उपाय को करे, क्योंकि यदि आप करने के बारे में सोचोगे उपाय सफल नहीं होगा, फिर आप कमेंट में यही आकर बोलोगे कि मैंने 2 बार उपाय कर लिया, मैंने 3 बार उपाय कर लिया, अभी तक भोलेनाथ ने मेरी नहीं सुनी। हो सकता है आपका विश्वास ही ना हो उनके उपायों में, या फिर हो सकता है कि आप बिना विश्वास के साथ में गए हो उपाय करने में करने के लिए। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखो, यदि आपका विश्वास है पूरा पूरा तो ही आप इस उपाय को शुरू करें और विश्वास के साथ में इस उपाय को अवश्य ही करें। एक और बात जो मैं उपाय शुरू करने से पहले आपको बता देना चाहता हूँ, सभी व्यक्ति या कुछ कमेंट करते हैं, प्रश्न पूछते हैं कि हमने उपाय कर लिया, एक बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार कर लिया, तो भी हमारी महादेव सुन क्यों नहीं रहे हैं। उन सभी के लिए मेरा एक ही जवाब है, जो गुरुजी ने अपनी कथा में कहा वही मैं आपको बोल रहा हूँ। हम नहीं जानते कि हमारे पिछले जन्म कौन से थे और उन जन्मों में हमने कौन से कार्य किए, अच्छे कर्म किए या बुरे कर्म किए। अच्छे कर्म किए हो तो हमारे उपाय जल्दी सफल हो जाते हैं, यदि बुरे कर्म किए होते हैं तो उपाय जल्दी सफल नहीं होते। और मेरे महादेव, मेरे भोलेनाथ उन उपायों को जो हम करते हैं उनको सफल करते हैं, पर समय लगता है। क्यों लगता है? क्योंकि जो हम कर्म करते आ रहे हैं पिछले जन्मों से, तो उस कर्म को करते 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 हमारी जो कर्म की फाइल है वो इतनी मोटी हो गई, यानी कि उसकी थिकनेस, उसकी मोटाई इतनी हो गई। अब इसको काटने में, इन कर्मों को काटने में थोड़ा समय लगता है महादेव को, और वो करते अवश्य ही है। किसी व्यक्ति का एक ही बार में उपाय सफल हो जाता है, उनको, उनको 8 साल से संतान नहीं होती, फिर भी उनका एक ही बार में सफल उपाय हो जाता है। वो इसलिए क्योंकि उनके जो कर्मों की फाइल थी वो इतनी पतली थी, एक ही बार में कर्म, एक ही बार में उपाय किया और सफल हो गए। लेकिन किसी किसी के कर्मों की फाइल इतनी मोटी होती है जिस वजह से उनको सफलता प्राप्त नहीं हो पाती। तो इसलिए विश्वास रखें, उपाय करें, बाबा आपकी गोद अवश्य ही भरेगा। तो शिव महापुराण की कथा के अनुसार किया जाने वाला सबसे पहला उपाय, ये उपाय आप 365 दिन में से किसी भी दिन कर सकते हो। और सबसे बढ़िया समय मैं आपको बता रहा हूँ प्रदोष काल का। प्रदोष काल में जरूर करो इस उपाय को, किसी भी दिन कर सकते हो। क्या करना होगा आपको इस उपाय में, पर यदि आप चाहते हो कि कोई विशेष दिन, तो विशेष दिन मैं आपको बता देता हूँ, सोमवार, सोमवार की अष्टमी, प्रदोष, शिवरात्रि, पूर्णिमा, अमावस्या, एकादशी, अष्टमी और साथ ही साथ में नवमी तिथि। जो ये विशेष तिथियां, विशेष वार आते हैं हमारे जीवन में, जैसे कि भौम प्रदोष, ये जो सब आते हैं, इस दिन भी आप इन उपायों को अवश्य ही करें। क्या करना है आपको, घर से एक श्रीफल ले लीजिए, जो जटाओं वाला श्रीफल होता है, जिसको हम शुद्ध भाषा में नारियल कहते हैं, पानी वाला, उसको ले लीजिए। साथ में लीजिए एक पीला कपड़ा, पीला वस्त्र ले लीजिए।
अब इस पीले वस्त्र और श्रीफल को ले जाकर भगवान शंकर के सम्मुख में बैठ जाइए मंदिर में जाकर। अब आपको क्या करना है, माताओं बहनों को ये उपाय करना है यदि वे स्वयं उपाय नहीं कर सकती। अब मैंने आपको बता दिया तीन सौ पैंसठ दिन में से कभी भी कर सकते हो, तो आप ये मत बोलना कि पूरे साल भर में हमको समय नहीं मिलता उपाय करने के लिए। आप उपाय करें, महादेव आपकी सुनेंगे ज़रूर। तो क्या करना है आपको, इस श्रीफल पर शिव जी के सम्मुख में ही ये पीला वस्त्र आपको लपेटना है। कितनी बार लपेटना है? सात बार लपेटना है। और सात बार लपेटते समय भगवान शंकर का स्मरण करना है। तुमरुका जी का एक बार स्मरण अवश्य करें कि हे तुमरुका जी, आप तो संतान प्राप्त कराने वाले देवता हो, मेरी झोली मेरी गोदी अवश्य ही भरो। फिर केवल और केवल शिवलिंग को स्पर्श कराकर उस श्रीफल को यहीं शिव जी के सम्मुख में रख दो और उसके बाद में आपको कुछ भी नहीं करना उस श्रीफल के साथ में, ना तो मंदिर से लेकर आना है ना मंदिर से छोड़ के आना है। श्रीफल रखते समय केवल एक कार्य करना है, जो भी माता बहन ये उपाय कर रही है उनको स्वयं का नाम बोलना है जो भी है, और अपने पति का नाम बोलना है, उनका नाम जो भी है। अपने पति का नाम और स्वयं का नाम बोलकर आपको ये उपाय करके आ जाना है। बाबा आपकी गोदी, बाबा आपकी झोली अवश्य ही भरेगा। दूसरा उपाय, अब ये जो दूसरा उपाय है ये है खीर वाला उपाय। ये उपाय जब किया जाता है, और ये उपाय कब किया जाता है, ये उपाय किया जाता है साल में केवल दो ही दिन। दो ही दिन कौन से होते हैं? क्योंकि साल में दो ही एकादशी आती है ऐसी जब ये उपाय आप कर सकते हो। उन एकादशी का नाम है पुत्रदा एकादशी। ये पुत्रदा एकादशी पुत्र देने वाली है, पुत्र प्राप्त कराने वाली है। तो आपको केवल और केवल साल में दो ही बार ये एकादशी देखने को मिलेगी। एक बार मिलेगी आपको जनवरी के महीने के आसपास और एक बार मिलती है ये सावन के महीने में। इस बार जो एकादशी आएगी वो 16 अगस्त के दिन आ रही है, तो आप 16 अगस्त की डेट को याद रख लेना, नहीं तो मैं एक बार आपको फिर से याद दिलाने के लिए वीडियो ज़रूर बनाऊंगा कि पुत्रदा एकादशी के दिन ये उपाय कैसे करना है। ये उपाय मैंने पूरा करके दिखाया है आपको। आप हमारे चैनल पर जाएंगे, चैनल पर जाने से जैसे ही आप होम वाला सेक्शन देखेंगे, होम के जस्ट पास में आपको दिखेगा वीडियो वाला ऑप्शन, और वीडियो के पास में जैसे आप वीडियो पर टैप करेंगे तो वहाँ पे वीडियो के अंदर आपको तीन चीज़ देखने को मिलेगी, ओल्डेस्ट वीडियो, मोस्ट व्यू यानी सबसे ज़्यादा देखे गए वीडियो, और लेटेस्ट वीडियो। ये तीन चीज़ आपको मिलेगी। तो जैसे आप मोस्ट व्यूज़ यानी कि जिन वीडियो को सबसे ज़्यादा देखा गया मोस्ट व्यूज़ पे टैप करोगे तो आपको एक अलग से वीडियो का वीडियो ओपन होंगे जिसमें सबसे ज़्यादा देखे गए वीडियो, उसमें चौथे या पाँचवें नंबर पर आपको ये वीडियो मिलेगा जिसमें हमने ये पूरा उपाय करके दिखाया है। क्या करना होगा पुत्रदा एकादशी के दिन, सुबह सुबह या शाम के समय जब आपको समय मिल जाए जाना है। चावल को छोड़कर आप किसी भी पदार्थ की खीर बना लीजिए। एकादशी के दिन चावल वर्जित कहा जाता है, तो साबुतदाने की खीर बना लीजिए, सावा की खीर बना लीजिए, या और भी आपको जो खीर आती है बनाना वो बना लीजिए। एक कटोरी में आपको ले लेना है खीर और एक कटोरी में आपको ले लेना है घी, जैसे कि आप ये देख रहे हो। इस प्रकार से आपको घी और खीर ले लेनी है। अब आपको शिव मंदिर में जाना है। शिव मंदिर में जाकर सबसे पहले आपको श्री तुमरुका जी महाराज की नाम लेते हुए, श्री तुमरुका जी महाराज की कृपा करते हुए, उनका नाम लेते हुए दो बेलपत्र शिवलिंग पर समर्पित कर देने हैं। शिवलिंग पर दो बेलपत्र समर्पित करने के बाद में वो घी वाली कटोरी और खीर वाली कटोरी भगवान शंकर के सम्मुख में इसी प्रकार से रख देनी है। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना कि कटोरी को वापस लानी है, लेके जानी है। आपको ये कटोरियाँ मंदिर में ही छोड़नी है। फिर से यदि मंदिर में कटोरियाँ दिख भी जाए आपको, यदि किसी ने उस पदार्थ को काम में ले लिया हो, घी और खीर को, उसके बाद भी आपको वो कटोरियाँ उठा के नहीं लानी है। आप पूछो कि कटोरी नहीं लेकर आऊँ या घर की काम में ले लूँ। यदि घर की अच्छी कटोरियाँ हैं आपके पास में तो आप उनको ही काम में ले सकते हैं, नई कटोरी खरीद कर ना लाएँ। फिर आपको ये जो दो बेलपत्र आपने समर्पित कर दिए जिनकी डंडी आपके विपरीत हो, इसके बाद में एक दीप लेना है लंबी बात का। एक दीप लंबी बात का लेकर आपको इस दीप को प्रज्वलित करना है। और प्रज्वलित कहाँ करना है? भगवान शंकर का मंदिर जो होता है वो मंदिर की जो चौखट होती है, जैसे कि ये शिव जी का मंदिर है। अब इस शिव मंदिर से हम बाहर निकलेंगे तो यहाँ पर हमारा उल्टा हाथ पड़ेगा, तो यहाँ पर वो दीप रखना है। उस दीप को रखना, लंबी बात के दीप को जिसमें घी डाला हुआ, और प्रज्वलित कर देना आपकी मनोकामना बोलते हुए। अब फिर से आपको उठना है, यहाँ पर आसन लगा के बैठोगे आप दीप प्रज्वलित करने के लिए। फिर उठ के जो दो बेलपत्र आपने शिव जी पर समर्पित कर रखे थे उसमें से एक बेलपत्र उठाओ, उठाकर उसको चबा चबा कर खा लीजिए। पति या पत्नी जो भी उपाय कर रहे हैं वो उस वो इस आसन पर बैठकर, शिव जी की चौखट पर बैठकर इस बेलपत्र को खा लीजिए। यदि शिव जी की चौखट पर बैठने की जगह ना हो तो शिव शिव मंदिर के अंदर बैठकर उस बेलपत्र को खा लीजिए। फिर क्या करना है आपको, जो दूसरा बेलपत्र उसको अपने पास में रखिए और उसको अपने पास में रखकर आपके घर पर लेके चले जाइए। अब पति ने करा है ये उपाय तो पत्नी को दे दीजिए वो बेलपत्र, और पत्नी ने करा है उपाय तो पति को दे दीजिए ये बेलपत्र। इस प्रकार से आपको पुत्रदा एकादशी के दिन ये उपाय करना होता है। ये था शिव महापुराण की कथा का दूसरा उपाय। तीसरा जो उपाय है वो है एक पुष्प वाला उपाय। एक पुष्प कौन सा? और वो जो पुष्प है वो है पारिजात का पुष्प। अब ये जो उपाय होता है ये वैसे तो कभी भी किया जा सकता है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, ये है पारिजात का पुष्प।
अब ये उपाय किस दिन किया जाता है वैसे तो आप कभी भी कर सकते हो, पर मैं तीन विशेष दिन आपको बता रहा हूँ जब आपको ये उपाय करना होगा। तो वो कौन से तीन विशेष दिन हैं जो अभी आप उपाय कर सकते हो? सबसे पहला दिन है सोमवार का दिन। यदि आपको ये पारिजात का पुष्प मिलता है तो सोमवार के दिन उपाय करो, सोमवार की अष्टमी को करो और शिवरात्रि के दिन करो। साथ ही साथ में आप प्रदोष वाले दिन भी इस उपाय को अवश्य ही कर सकते हो। तो ये तीन दिन है। सबसे पहले आपको क्या करना है, पचास या साठ पारिजात के पुष्प लेने हैं। पुष्प लेकर जैसे कि आप जानते हो ये पुष्प होता है और पुष्प के पीछे होती है उसकी डंडी। तो ये डंडी है, इस डंडी को आपको तोड़ना है, तोड़कर घर के अंदर सुखा लेना है। सुखाने के बाद में इनको अपने हाथ से मसल लीजिए ताकि इसका बारीक चूर्ण बन जाए। इसके बाद में आपको क्या करना है, एक पारिजात का कोमल सा पुष्प लेना है बाबा की कृपा प्राप्त करने के लिए, संतान प्राप्ति के लिए। किसी भी दिन, जैसे तो मैंने आपको बताया किसी भी दिन करो, पर सोमवार सोमवार अष्टमी और शिवरात्रि के दिन करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर आपको क्या करना है, एक पुष्प पारिजात का इस प्रकार से समर्पित करना है भगवान शंकर के शिवलिंग पे। देख सकते हो आप, किसी भी दिशा से करो, पुष्प इसी प्रकार से समर्पित होगा, डंडी होगी महादेव की तरफ, पुष्प वाला भाग होगा जलाधारी की तरफ, संतान कामना करते हुए। अब इस पुष्प को आपको उठा लेना है, इसको उठाकर समर्पित करना है इसको माता आद्य शक्ति माँ जगत जननी के स्थान पर। ये देख सकते हो आप, यहाँ पर आपको समर्पित करना है। ये पूरा स्थान माँ आद्य शक्ति का स्थान है, किसी भी स्थान पर आप समर्पित कर सकते हो। जब माता आद्य शक्ति के स्थान पर, माँ पार्वती वाले स्थान पर समर्पित करोगे तो पुष्प का भाग भगवान शंकर की तरफ हो जाएगा और जो डंडी वाला भाग है वो विपरीत हो जाएगा। इस प्रकार संतान कामना करके आपको फिर से ये पुष्प को उठाना है। उठाकर अब इस पुष्प को समर्पित करना है हमको बाबा भोलेनाथ के शिवलिंग के ऊपर। देख सकते हो शिवलिंग पे जब समर्पित करोगे तो फिर से जो पुष्प वाला भाग है वो जलाधारी की तरफ हो जाएगा और डंडी वाला भाग विपरीत में रहेगा। तो एक ही पुष्प को तीन जगह पे समर्पित करना है, माता अशोक सुंदरी, उसके बाद में माँ पार्वती और तीसरा जो नंबर है वो है भगवान शंकर का शिवलिंग। ये तीन स्थान पर आपको ये पुष्प समर्पित करना है। इसके बाद में जो आपने इसकी डंडी को तोड़कर बारीक चूर्ण बनाया था, बारीक पीसा था, उसमें थोड़ा सा जल डालकर सबसे पहले आपको उसके बाद में त्रिपुंड बनाना है। पुष्प समर्पित करने के बाद त्रिपुंड बनाना है। अब त्रिपुंड बनाने का क्रम भी और नियम भी आप समझ सकते हो। ये जो दो दो उंगली आप देख रहे हो, मेरी मध्यमा उंगली और अनामिका उंगली, सबसे पहले भगवान शंकर की त्रिपुंड की जो ऊपर की दो रेखाएं वो इन्हीं दो उंगलियों से बनानी है। उसके बाद में नीचे की जो दो रेखा, नीचे की जो एक रेखा होगी वो हमको इस वाली उंगली से बनानी, जो अंगूठे के पास वाली उंगली उससे बनानी है। इसके बाद में इस प्रकार से त्रिपुंड का आपको निर्माण कर देना है, जैसे कि आप देख सकते हो कि त्रिपुंड बन जाएगा। त्रिपुंड बना दीजिए और त्रिपुंड बनाने के बाद में जो माता आद्य शक्ति का हस्तकमल है जिस पे शिवलिंग विराजमान है, उस स्थान पर भी आप अच्छे से वही लग, वही पारिजात के पुष्प की डंडियों का चंदन लगाओ, अच्छे से लगाना पूरे शिवलिंग पर और बाबा से प्रार्थना करके आना कि हे भोलेनाथ मेरी गोद मेरी झोली अवश्य ही भरो। इस प्रकार से आपको ये उपाय कर लेना है। ये हो गया तीसरा उपाय। चौथा उपाय है मेरे भोले बाबा का प्रतिदिन श्रृंगार। अब ये प्रतिदिन श्रृंगार करने वाला उपाय क्या है? ये है आपको प्रतिदिन श्रृंगार करते ही रहना है, प्रतिदिन ये उपाय करते ही रहना। इस उपाय के लिए आपको बस प्रतिदिन शिव मंदिर जाना है। विश्वास करके उपाय करोगे तो बाबा आपकी झोली और गोदी अवश्य ही भरेगा। कैसे करना होता है ये उपाय? इसमें आपको देखो क्या करना होगा, एक बेलपत्र लेना होगा। अब ये जो बेलपत्र है इसमें आपको लाल चंदन और पीले चंदन की आवश्यकता होगी। अब जो आपके पास में बेलपत्र होगा, उस बेलपत्र की जो बीच वाली पत्ती है इस पर आपको लगाना है पीला चंदन और जो नीचे की दोनों पत्तियां हैं इन दोनों पत्तियों पर आपको लगाना है लाल चंदन। तो इस प्रकार से एक बेलपत्र लेके इस पे पीला चंदन और लाल चंदन लगा लेना। अब आपको आपके साथ में रखना है लाल चंदन थाली के अंदर और साथ में रखना है एक कलश। अब क्या करना है, सबसे पहले तो भगवान शंकर के मंदिर में जाना है। सुबह सुबह पूजा करने जाते हो सुबह जा सकते हो, शाम के समय जाते हो आप शाम के समय जा सकते हो। पूजा करने जाइए। ये वीडियो भी मैंने बनाकर दिखा रखा है आपकी सुविधा के लिए। मैं इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और साथ ही साथ में जो उपाय मैंने आपको करके दिखाए हैं वो सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अब ये मत बोलना आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स क्या होता है, वो होता है जो, जो भी टाइटल होता है वीडियो का उस पर जब आप टैप करोगे तो नीचे एक बॉक्स ओपन होगा, वही होता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स, उसमें आपको ये ये उपाय मिल जाएंगे। तो आपको क्या करना है, फिर एक कलश जल सबसे पहले भगवान शंकर के शिवलिंग पे समर्पित करना है, श्री तुमरुका जी की कृपा से, श्री तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से वो जल आप समर्पित कर दो। इसके बाद में आपको क्या करना है, जब आप जल समर्पित करोगे, अब इसके बाद वो जो जल शिवलिंग से नीचे गिरेगा उसको अपने हाथ में लो और अपने हाथ में लेके आचमन करो। बाबा से प्रार्थना करो, हे भोलेनाथ मैं ये उपाय कर रही हूँ या कर रहा हूँ, मेरी मनोकामना को पूर्ण करना। फिर अपने हाथ को धो लीजिए। धोना क्यों है? क्योंकि आपने जो जल पिया है उससे आपका हाथ मुख, उससे आपका हाथ झूठा हो गया है, उस पर थोड़ा जल डाल के उसको साफ कर लीजिए। फिर आपको एक और कलश जल समर्पित करना है शिवलिंग के ऊपर। एक और कलश जल समर्पित कर दीजिए। इसके बाद में जो आपके पास में लाल चंदन है उस लाल चंदन से भगवान शंकर का श्रृंगार कीजिए। पूरे शिवलिंग पर आपको श्रृंगार करना है, पूरे शिवलिंग पर लाल चंदन लगाना है। लाल चंदन लगाते समय मन में भाव यही रखना, हे भोलेनाथ मेरी कामना पूर्ण करना। और इस प्रकार से लाल चंदन इस शिवलिंग पर लगाते जाइए, लगाते जाइए। पूरे शिवलिंग पर आपको लाल चंदन अच्छे से लगा देना है। जब पूरे शिवलिंग पर लाल चंदन लगा दो, इसके बाद में आपको ये जो एक बेलपत्र है आपके पास में, इस बेलपत्र को समर्पित करो जिस पर आपने पीला चंदन और लाल चंदन लगा रखा है। इस बेलपत्र को समर्पित करो, बेलपत्र की डंडी आपके विपरीत में रखो। इस प्रकार से आपको ये बेलपत्र समर्पित करना है। समर्पित करने के बाद में एक और कलश जल आपको शिव जी के ऊपर समर्पित करना है, जो केवल तीसरा कलश जल होगा। ये समर्पित करने के बाद में बाबा को प्रणाम करके अपनी झोली पसार कर बाबा से कृपा करके अपने घर में वंश वृद्धि संतान प्राप्ति की कामना कर कर घर आ जाइए। ये उपाय आपको प्रतिदिन करना है। प्रतिदिन जाइए शिव जी के मंदिर में और प्रतिदिन जाकर उपाय कीजिए। मेरा भोलेनाथ, मेरा महादेव आपकी कृपा, आपके ऊपर कृपा जरूर बरसाएगा, आपको संतान प्राप्ति अवश्य कराएगा। अब अंतिम उपाय जो कि है सबसे सफ़ेद, सबसे कारगर उपाय, जिसे हम सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय कहते हैं। अब इस उपाय में आपको क्या करना है, ये उपाय भी मैंने आपको करके दिखा रखा है। ये उपाय भी आपको हमको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो क्या करना है ये उपाय, पहले तो दो चीज़ आपको बताता हूँ। एक माताएं होती है जिनको रजस्वला धर्म आता है, एक माताएं होती है जिनको रजस्वला धर्म नहीं आता, रुक रुक के आता है, ये समस्या होती है उनको। तो जिनको रजस्वला धर्म आता है उनको अपने सातवें दिन करना होता है रजस्वला धर्म के। सातवां दिन क्यों कहा जाता है? क्योंकि वह सातवें दिन मंदिर जा सकती है। कोई माता हो जो आठवें दिन मंदिर जा सकती है वो आठवें दिन करे, जो नौवें दिन जा सकती है वो नौवें दिन करे, जो दसवें दिन जा सकती है वो दसवें दिन करे। जिनका रजस्वला धर्म तीन दिन का होता है और वो चौथे दिन मंदिर जा सकती है तो वो चौथे दिन जाकर आए, पाँचवें दिन जा सकती है पाँचवें दिन जाकर आए। ये जानकारी मैंने आपको दे दी। इसी के साथ अब आप पूछोगे जड़ कब लेके आनी है, जड़ एक दिन पहले लेकर आ जाइए आप, या फिर उस दिन भी लेकर आ सकते हो, जैसा आपको उचित लगे आप वैसा करो। जड़ क्योंकि आप मुझे नहीं पता आप जड़ कहाँ से लेकर आए हो, कितनी दूर से लेकर आ रहे हो, इसलिए जड़ को एक दिन पहले लाएं क्योंकि जड़ सूख जाती है, या उसी दिन लेकर आ जाए यदि आपके पास में समय है। जड़ एक दिन पहले लाओ तो उसको पानी में डाल कर रखे या कपड़े में लपेट कर रखे क्योंकि जड़ सूख जाती है। अब सफ़ेद आंकड़े की जड़ पति और पत्नी दोनों को लेकर आनी होती है। 21 बार शिवलिंग पे से उस जड़ को घुमानी होती है, श्री तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए। तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए उस जड़ को 21 बार शिवलिंग पे से घुमाइए और उसके बाद में घुमाने के बाद में आपको उस जड़ को माताओं बहनों को अपनी कमर में रजस्वला धर्म के मैंने बता ही दिया है सातवें दिन, और जिनको रजस्वला धर्म नहीं आता, बंद है, उनको इस जड़ को सोमवार को और फिर प्रदोष वाले दिन, ये दो दिन इस जड़ को बांध लेना है। यानी या तो सोमवार के दिन बांध लो जिनका रजस्वला धर्म बंद है और उनकी इच्छा है संतान प्राप्ति की, वो सोमवार के दिन बांध लो या फिर प्रदोष के दिन बांध लो। 21 बार घुमाने के बाद में लाल धागे में अपनी कमर में बांध लीजिए। पति और पत्नी दोनों को जड़ लेने जाना है और दोनों को ही उपाय करने जाना है। कुछ माताएं बहनें बोले कि हमारे पति इन बातों पर विश्वास नहीं करते हैं और वे हमारे साथ नहीं जाते हैं, तो उसके लिए फिर आप एक ही कार्य कर सकते हैं, भगवान से बोल दो, हे महादेव तू सर्वज्ञ है, तू जानता है, मैंने मेरे पति से बोला पर वो मेरे साथ जड़ लेने नहीं गया और ना ही मेरे साथ उपाय करने आया है। मैं चाहती हूँ मेरे पुत्र प्राप्ति संतान प्राप्ति हो, तो अब तुझे ये उपाय सफल कराना है। मैं स्वयं अकेली जड़ लेने जा रही हूँ और अकेली तेरे मंदिर में उपाय करने आ रही हूँ, उपाय तुझे सफल कराना है। इसके बाद में एक पीपल का पत्ता प्रतिदिन आपको समर्पित करना है भगवान शंकर के शिवलिंग पे, अवधूतेश्वर महादेव के नाम से। कौन से महादेव? अवधूतेश्वर महादेव के नाम से समर्पित कर देना है। उस पीपल के पत्ते को उठा कर लाना है, गाय के दूध में उबालना है। रात को सोने से पहले पति और पत्नी दोनों को वो गाय का दूध पीना है। एक महीने तक ये पीपल के पत्ते वाला उपाय आपको प्रतिदिन करना है। यदि प्रतिदिन आप मंदिर नहीं जा सकते हो तो फिर आपको इस पीपल के पत्ते को पांच पीपल के पत्ते लेकर शिव मंदिर में एक एक करके समर्पित करने अवधूतेश्वर महादेव के नाम से, और फिर पीपल के पत्ते को उठाकर अपने घर पर किसी गीले कपड़े में फ्रिज के अंदर रख लेना है और प्रतिदिन एक एक पीपल का पत्ता निकालकर दूध में उबालकर उनको किसी वृक्ष के नीचे ठंडा करते जाना है। पाँच दिन जब हो जाए फिर से पांच पीपल के पत्ते लीजिए, शिव मंदिर में उपाय कीजिए और उन पांचों पत्तों को घर पे लाकर रख लीजिए ताकि आपको प्रतिदिन शिव मंदिर न जाना पड़े। इस प्रकार शिव महापुराण की कथा द्वारा बताए गए ये पांच उपाय, एक बार आप ये पांच उपाय अवश्य ही करके देखिए। मेरा भोले बाबा आपकी कृपा, आपके ऊपर कृपा अवश्य ही करेगा। और एक बात जो मैंने आपको कही, विश्वास हो तो ही उपाय करना, ना हो तो मत करना। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महा।